राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश की ओर से मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 का नोटिफिकेशन इस दिन जारी किया जाएगा। दोस्तों, मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 के लिए 12,000 पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया इस दिन से शुरू की जाएगी। जो नई वैकेंसी निकाली जाएगी उसके लिए चयन प्रक्रिया क्या निर्धारित की जाएगी, आयु सीमा क्या होने वाली है और इसमें चयन कैसे होगा और इस भर्ती का नोटिफिकेशन कब तक जारी किया जाएगा, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। क्योंकि आज का यह वीडियो मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 से संबंधित महत्वपूर्ण होने वाला है। जो भी अभ्यर्थी मध्य प्रदेश Anm vacancy का इंतजार कर रहे हैं उन छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट आ जाई है। मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 12,000 पदों के लिए नोटिफिकेशन जल्द जारी होने वाला है। आपको तो मालूम होगा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की ओर से हर प्रदेश में anm की वैकेंसी की प्रक्रिया चल रही है, जिसमें स्वास्थ्य विभाग में जितने भी खाली पड़े पद हैं उनको जल्द से जल्द भरने का प्रस्ताव मंजूर किया गया है। ऐसे में मध्य प्रदेश में भी anm के 12,000 पदों पर ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू की जाएगी। लेकिन ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया जो शुरू की जाएगी ये कब तक शुरू की जाएगी, नोटिफिकेशन कब तक जारी किया जाएगा, इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 के लिए जो ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया शुरू की जाएगी ये लगभग सितंबर माह में शुरू की जाएगी। मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 का नोटिफिकेशन आयोग की ओर से 23 और 24 में जो जारी किया जाएगा वो सितंबर माह में जारी किया जाएगा। जो इस पदों के लिए वैकेंसी का निकाला जाएगा इसमें 12,000 पद शामिल होंगे और इसकी जो आयु सीमा निर्धारित की जाएगी वो आयु सीमा जो निर्धारित की जाएगी वो 18 से लेकर 45 वर्ष तक निर्धारित की जाएगी। मतलब दोस्तों, मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 के लिए 18 साल से 45 साल के उम्र के अभ्यर्थी इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन शुल्क की बात करें, मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 के लिए जो आवेदन शुल्क निर्धारित किया गया है वो जनरल कैटेगरी के लिए निर्धारित किया गया है लगभग छः सौ रुपये। और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का जो निर्धारित किया गया वो साढ़े चार सौ रुपये, एससी कैटेगरी का जो निर्धारित किया गया है ढाई सौ रुपये और एसटी कैटेगरी का भी ढाई सौ रुपये निर्धारित किया गया है। आइए बात करते हैं मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 की जो चयन प्रक्रिया होगी वो कैसे निर्धारित की जाएगी। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 के लिए अभी चयन प्रक्रिया का निर्धारण नहीं हुआ है। ये वैकेंसी मेरिट के आधार पर भी हो सकती है और लिखित परीक्षा के आधार पर हो सकती है।
तो दोस्तों, मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 के लिए जो चयन प्रक्रिया का निर्धारण होगा, ये विज्ञापन जारी होने के बाद ही इसका निर्धारण किया जाएगा। अभी इसके लिए कोई निर्धारण नहीं किया गया है। लेकिन अगर मेरिट के आधार की बात करें तो मेरिट के आधार पर आपके सभी शैक्षिक योग्यता के अंकों को जोड़कर एक मेरिट बनाई जाएगी। उसी मेरिट के आधार पर एक कटाव निर्धारित किया जाएगा और उसी कटाव के आधार पर आपकी चयन प्रक्रिया मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 के आधार पर होगी। मतलब दोस्तों, मध्य प्रदेश Anm vacancy अगर मेरिट की बात करें तो इसमें जो मेरिट आपके बनेंगे, सबसे पहले हाई स्कूल, फिर इंटरमीडिएट, फिर अगर आपने anm का कोर्स किया है या संविदा के, के पद पर कार्यरत हैं तो उसमें कुछ आरक्षण का प्रावधान है। संविदा वाले अभ्यर्थियों को 25 नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे और जैसे anm का कोर्स है तो इसमें भी 25 नंबर एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। तो इन सभी योग्य वाले अंक को जोड़कर आपकी मेरिट तैयार की जाएगी और उसी मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। लेकिन अगर मान लो मध्य प्रदेश Anm vacancy अगर लिखित परीक्षा के आधार पर होती है तो लिखित परीक्षा में जो होगी उसमें आपको एक परीक्षा देना होगा और उसी परीक्षा में प्राप्त प्राप्त अंकों के आधार पर आपकी मेरिट तैयार होगी और उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी महत्वपूर्ण जानकारी मध्य प्रदेश Anm vacancy 2023 और 24 के विषय में।